Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज की हम वीडियो में स्पेशली डिस्कस करेंगे नई भर्तियों से रिलेटेड और ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। फ्रेंड्स, अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं और आप भी भर्तियों का वेट कर रहे हैं तो बने रहिए इस चैनल के साथ। इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही सेपरेट होने वाला है। बात करेंगे यूपी पुलिस की नई भर्तियों से रिलेटेड और खासकर कांस्टेबल भर्ती से रिलेटेड कि ये भर्ती आपकी 2021 में आएगी कि नहीं आएगी और न आने का सबसे बड़ा रीजन क्या है, सब कुछ बहुत ही सेपरेट डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले फ्रेंड्स, अभी वर्तमान हालात को देखते हुए आपको पता होगा कि अभी भी ट्रेनिंग सेंटर जो है उसको लेकर कैंडिडेट्स घर बैठे हैं। ये कहा जा रहा है या फिर आप कह सकते हैं ये बहाना बनाया जा रहा है कि सैलरी ना देनी पड़े, इस वजह से कैंडिडेट्स की जो ट्रेनिंग है, जो भर्ती है, जो नियुक्ति है, अभी तक नहीं दी गई है। वही बात अगर आए नई भर्ती को लेकर कि जो नई भर्ती प्रस्तावित है बावन हजार पद, वो कब तक आएंगे। जैसे कि बहुत सारे वीडियोज आपने देखा होगा कि मार्च में आएगा, अप्रैल में आएगा, जून में आएगा और असलियत ज़मीनी तौर पे देखा जाए तो अभी भी आपको ये भर्ती देखने को नहीं मिला है और शायद आगे भी न मिले। लेकिन ऐसा नहीं है कि फ्रेंड्स आपकी बावन हज़ार भर्ती नहीं आएगी, बिल्कुल आएगा बावन हज़ार भर्ती, लेकिन कब आएगा सिंपली बोले एक बात, एक सीधी बात में तो फ्रेंड्स ये भर्ती अब आपको जब विधानसभा के चुनाव होंगे, ठीक है, उसमें ये मुद्दा रखा जाएगा और तभी ये बावन हजार भर्ती निकाली जाएगी। क्योंकि अभी जो इनका मेन मोटिव है, अब चार सालों से एसआई की भर्ती, ठीक है, जो कि ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं प्रेशर में इनको देना पड़ा है, नहीं तो ये भी भर्ती ये नहीं देते अभी तक, ठीक है। अब इस भर्ती में भी चार साल ये लगाएंगे, ये आप मान के चलो तय है। जैसे कि ये 2018 की भर्ती, ठीक है, और अभी भी दो बैच कैंडिडेट जो है घर बैठे हैं, तो नई भर्ती का यहाँ कोई भी अभी ये नहीं है कि भैया नई भर्ती आपको 2021 में देखने को मिले। जी हाँ फ्रेंड्स, थोड़ा कड़वा है लेकिन सही सच्चाई यही है। हम आपको झूठ बोलकर कुछ भी मतलब ये नहीं कि, लेकिन हाँ ये ज़रूर कहेंगे अगर आपका सपना है पुलिस बनने का तो फ्रेंड्स सुनहरा मौका है। बावन हज़ार पद आपको छः सात महीने तैयारी मिलने वाला है, टाइम मिलने वाला है तैयारी करने के लिए। भर्ती तो आएगी, ये तो कंफर्म है, और विधानसभा चुनाव में ये मुद्दा रखा जाएगा और फिर से भर्तियों का आंकड़ा दिया जाएगा और फिर से आपको भर्ती देखने को बावन हज़ार पद, जो कि यूपी में ये एक बात तो क्लियर है और सही भी है और अच्छी बात भी है कि कांस्टेबल की भर्ती या फिर कोई भी भर्तियाँ बहुत ही बम्पर पोस्ट पे आते हैं। बिहार में देख लीजिए कांस्टेबल की भर्ती आठ हज़ार, नौ हज़ार, एसआई की भर्ती दो हज़ार, तीन हज़ार, लेकिन यूपी की बात करें तो पचास हज़ार से ऊपर ही भर्तियाँ आती है और कांस्टेबल का जो और जो एसआई का पद है ना, लगभग नौ हज़ार प्लस पद है।
और एक अच्छी इन्फॉर्मेशन ये भी है फ्रेंड्स, मिनिस्ट्रियल का पद, जी हाँ, इससे रिलेटेड हमने आपको क्वालिफिकेशन सब कुछ बता दिया है। मई में आवेदन होने वाला है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। अब इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिल सकता। अगर आप एजुकेटेड या फिर आप कह सकते हैं अगर आप क्वालिफिकेशनल हो, अगर आपके पास योग्यता है तो आप उसमें ज़रूर फॉर्म फिलअप करिएगा, क्योंकि पिछली बार जब ये भर्ती आई थी तो एक भी कैंडिडेट्स का सिलेक्शन नहीं हुआ था, सीटें पूरी खाली गई थी, इस वजह से ये भर्ती दोबारा से आई है, समझ रहे हैं ना। तो बहुत ही सुनहरा मौका है और ऐसी नहीं है कि ये भर्ती नहीं आएगी। अब क्यों नहीं न आने का मेन रीजन यही है फ्रेंड्स कि पुरानी भर्तियां अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है, पुरानी भर्तियां ही इनसे अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है, तो नई भर्तियों पर अभी तक कोई भी यहाँ चर्चाएं नहीं चल रही हैं। लेकिन हाँ, 2022 विधानसभा चुनाव में ये मुद्दा आपकी बावन हज़ार भर्ती हंड्रेड परसेंट लिख के आप ले लो, मिलेगा ही मिलेगा, है ना। अब टाइम कितना है आपके पास, छः से सात महीने, तो अब भी आपके पास टाइम है। और देखिए फ्रेंड्स, मई में एसएससी जीडी आवेदन, जी हाँ फ्रेंड्स, लगभग चालीस हज़ार पोस्ट। अगर आप कहेंगे तो इससे रिलेटेड हम आपको पूरा योग्यता, क्वालिफिकेशन, एज लिमिट सब कुछ भी वीडियो आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कर देंगे अगर आप कहेंगे तो। और बहुत ही सुनहरा मौका है, नो नेगेटिव मार्किंग, कांस्टेबल में तो नेगेटिव मार्किंग है भी, तो एसएससी जीडी में नहीं है। UPSI की भर्ती जो कि अभी ऑनलाइन आवेदन हो रहे हैं, इसमें भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, मिनिस्ट्रियल के पद आने वाले हैं, तो बहुत ही सुनहरा मौका है, ठीक है। बड़े बड़े पोस्ट और बहुत ही अच्छे पोस्ट हैं, तो अगर आप योग्यता है तो फ्रेंड्स आप इसमें ज़रूर फॉर्म फिलअप करिएगा और जो आपकी कांस्टेबल भर्ती है वो आपको 2022 में ही देखने को मिलेगी, ठीक है। तो I hope कि फ्रेंड्स अब आपको इससे रिलेटेड हाँ एक सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कर दिया जाएगा कि भैया हम लोगों ने अपना एग्जाम कैसे क्रैक किया, ठीक है, आपकी रणनीति, क्योंकि थोड़ी सी मेहनत आपको सफलता दिला सकती है, ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, आपने सही सुना। तो सब कुछ रणनीति, आपको क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, किसको स्किप करना है, किसको इग्नोर करना है, सब कुछ बने रहे चैनल के साथ, क्योंकि हमें पता है कि भैया एग्जाम्स कैसे हो रहे हैं, कैसे हमें क्रैक करना है। तभी तो भैया आज हम जो, जो भी एग्जाम्स क्रैक किए हैं और आगे भी यही कोशिश है, ठीक है। तो फ्रेंड्स बने रहे चैनल के साथ, और भर्ती तो आएगी लेकिन आपको 2022 में देखने को मिलेगी, ठीक है, क्योंकि अभी वर्तमान में कोविड नाइन्टीन की वजह से भी सारी भर्तियां पोस्टपोन की जा रही हैं। लेकिन इसकी चिंता ना करिए आप, जैसे ही ये चुनाव इलेक्शन आएगा ना तो सब कुछ कोरोना ख़त्म हो जाएगा और फोकस जो है इनका नई भर्तियों पर ही होगा, क्योंकि भैया आपको पता ही है क्यों होगा, वोट जो लेना है, है ना, युवाओं से। तो बस तैयारी करते रहिए।
मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, और जुड़ जाइए चैनल के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। और रही बात एज लिमिट की लेकर, तो फ्रेंड्स बहुत ही कम चांस है, क्योंकि एसआई में एज लिमिट नहीं दिया गया है और कैंडिडेट्स अभी भी कोर्ट केस लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, लेकिन एक दिन कम कर दिया गया, लेकिन छूट नहीं दिया गया। आप समझ रहे हैं ना? तो क्या ही कहा जाए इस गवर्नमेंट को, इस सरकार को। लेकिन देखते हैं फ्रेंड्स, कोशिश अभी यही है कि किसी भी तरह से अपना एज लिमिट का जो मुद्दा है जो कोर्ट में चल रहा है, जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आता है तो आप सभी को प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन अभी के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thanks for watching, take care.